अभी अभी दोस्तों छक्का पड़ने वाला था, कैच होने वाला था, लेकिन प्लेयर के हाथ से टच होके चौका हो गया वो दोस्तों।
हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका एक और न्यू ब्लॉग में। उम्मीद करता हूं कि आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो दोस्तों आज का ब्लॉग सिर्फ हम indian cricket team को डेडिकेट करना चाहते हैं। जैसे कि आप देख रहे हो पीछे पापा जी और चाचा जी बैठे हैं match का रिएक्शन देखने के लिए, वो भी वेट कर रहे हैं। मैंने भी फर्स्ट इनिंग का कुछ पार्ट मिस कर दिया और अभी अभी चाचा जी ने बताया कि रोहित शर्मा कैच आउट हो चुके हैं। तो दोस्तों चलिए बने रहिए ब्लॉग में, देखते हैं आज का match कैसा रहता है। दोस्तों प्रे कीजिएगा कि indian cricket team जीत जाए। मैं तो प्रे कर रहा हूं कि indian cricket team जीत जाए आज का match. और इंडियन INDIA और पाकिस्तान का match दोस्तों बवाल match रहेगा। तो एंजॉय करिए।
तो अभी अभी दोस्तों
एक निराशाजनक अपडेट आई है, अभी केएल राहुल आउट हो चुके हैं रोहित शर्मा के बाद। वो देख रहे हैं कि पाकिस्तान लोग, पाकिस्तान वाली टीम ने भी उन्होंने बहुत काफ़ी जोर लगा रखा है अपना। अभी बने रहिए ब्लॉग में दोस्तों, क्या होता है क्या नहीं। मुझे तो अभी डर भी लग रहा है कि match बहुत फंस जाएगा एकदम। तो चलिए दोस्तों आगे देखते हैं क्या होता है।
प्रदीप भी घर पे आ चुका है match एंजॉय करने के लिए। मैंने इनवाइट किया था कि सारे इकट्ठे match एंजॉय करेंगे दोस्तों। प्रदीप और साहब कैसे हो?
हाँ बस बढ़िया।
ठीक है ठीक है। अभी यार निराशा हो गई match देख के थोड़ी सी ना, केएल राहुल आउट हो गया।
थोड़ा अभी हाँ थोड़ा दो आउट हो गया पर वैसे है कोहली है अभी देखते हैं मारेगा अभी ये।
चलो दोस्त देखते हैं आगे क्या होता है। हाँ चलो अच्छी बात है। चलो इंडियन टीम के लिए प्रे करेंगे हम सब कि इंडियन टीम जीत जाए। चलिए अपने पापा जी का मूड थोड़ा सा ऑफ हो गया सूर्य कुमार यादव के आउट होने से, थोड़ी सी उम्मीद टूटती सी नजर आ रही थी पापा की। अब क्या कर सकते हैं देखिए।
अभी अभी दोस्तों सूर्य कुमार यादव एक बहुत ही बुरा कैच आउट, आउट होके गए हैं। और मुझे लगा ना पहले कि वो छक्का चला गया, छक्का पहुंचने वाला बाउंड्री तक पहुंच चुका था, लेकिन एट द एंड खिलाड़ी ने कैच कर लिया और वो कैच आउट हो गए दोस्तों। और अभी उनको रिप्लेस करके ऋषभ पंत आ चुके हैं, वो भी बहुत जबरदस्त खिलाड़ी हैं, मेरे फेवरेट खिलाड़ी हैं वो भी वैसे तो। वो अभी उनसे बहुत सही आ रही उम्मीदें हैं, बहुत सारी उम्मीदें हैं कि देखो वो match को आगे लेके जाएंगे। देखते हैं दोस्तों क्या होता
दोस्तों जैसे कि आप देख सकते हो पापा एक पूरे सीरियस मूड में है, प्रदीप भी सीरियस हो चुका है match देखने में कि अभी क्या रिएक्शन होता है क्या नहीं। मुझे भी अब डर लग रहा है कि indian cricket team match कैसे होल्ड करेगी। चलिए दोस्तों बने रहिए ब्लॉग में। तो ये दोस्तों बहुत सीरियस माहौल बन गया है हमारे घर में। पूरे मम्मी को छोड़ के सब match एंजॉय कर रहे हैं। हम लोग के यहाँ ये मूली भी match एंजॉय कर रही है, देखिए इसने मुंह पे हाथ।
है। ओ गॉड यार दोस्तों ऋषभ पंत आउट हो गए और पापा का रिएक्शन देखिए, बहुत बुरा रिएक्शन देख रहे हैं, पापा उदास हो गए। अभी अभी दोस्तों चौका पड़ा और पापा की खुशी देखिए आप, देखने लायक है। अभी अभी दोस्तों छक्का पड़ने वाला था, कैच होने वाला था, लेकिन प्लेयर के हाथ से टच होके चौका हो गया वो दोस्तों। <laughs> बड़ा ही ऑसम रिएक्शन दोस्तों देखो।
तो दोस्तों अभी सेकंड इनिंग शुरू हो चुकी है। हमारी इंडिया की टीम ने पाकिस्तान को 182 का टारगेट दिया है। हमारी इंडियन टीम ने 181 रन स्कोर किया है। तो चलिए दोस्तों देखते हैं आगे क्या दोस्तों हमारी इंडिया की टीम के एक प्लेयर ने रवि बिश्नोई ने अभी अभी बाबर की विकेट ली।
तो दोस्तों
तो चलिए दोस्तों आगे देखते हैं क्या होता है।
दोस्तों विकेट चहल ने ली और खुशी पापा को हो रही है देखिए।
<laughs> अमेजिंग दोस्तों अभी अभी चहल ने एक विकेट चटका दी है, बड़ा मजा आया, सीधा कैच आउट दिलाया चहल ने। तो चलिए दोस्तों आगे देखते हैं क्या होता है। अभी और भी मजेदार रिएक्शन देखने को मिलेगा आपको। पापा भी इतने खुश है ना, पहले तो थोड़ा उदास हो गए थे जब पाकिस्तान टीम स्कोर कर रही थी। चलिए दोस्तों अभी देखते हैं क्या होता है।
शुक्र है।
दोस्तों अभी एक और विकेट ले ली भुवनेश्वर ने। वो ने तो अभी सभी टेंशन में थे कि क्या होगा क्या होगा। अभी पाकिस्तान स्कोर पे स्कोर करते जा रही थी। शुक्र है अभी भुवनेश्वर ने एक विकेट दिलाई है बड़ी मुश्किलों से। तो चलिए दोस्तों आगे क्या होता है देखते हैं। पापा तो अभी बहुत दुखी हो चुके थे, मेरा अभी मन उतर ही गया था लगभग, अभी थोड़ा जान में जान आई। आगे देखते हैं क्या होता है।
तो दोस्तों match तो देख के आ चुके हैं। match का हाल तो आपको पता चल ही गया होगा कि इंडियन टीम हार चुकी है और पाकिस्तान की टीम जीत चुकी है। पहले के 18 के ओवर तक तो ऐसे लगा कि match हम जीत जाएंगे, लेकिन आखिरी के दो ओवर में पाकिस्तान ने ऐसी हिम्मत दिखाई कि वो match जीत गए। और एट द एंड क्या कह सकते हैं दोस्तों, हम लोग इंडियन टीम हमारी match हार चुकी है। लेकिन इस बात का निरा, इस बात की निराशा तो है, लेकिन मैं बधाई भी देना चाहूँगा इंडियन टीम को कि उन्होंने परफॉर्मेंस बहुत अच्छा दिया। उन्होंने पूरा जोर लगा रखा था कि हम match जीत जाएं। चलो कोई बात नहीं दोस्तों, नेक्स्ट टाइम ज़रूर जीतेंगे हम लोग। और बाकी दोस्तों आपको वीडियो कैसी लगी ये ज़रूर बताना कमेंट्स में। और आप दोस्तों देखते हैं कि चैनल वीडियो देख लेते हो, चैनल सब्सक्राइब नहीं करते, प्लीज़ यार चैनल सब्सक्राइब किया करो। और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को like कर देना, अपने दोस्तों में वीडियो को शेयर किया करो दोस्तों, ताकि और हमको मोटिवेशन मिले। आपका एक शेयर हमको बहुत बढ़ने में मदद करता है दोस्तों। तो दोस्तों मैं इस ब्लॉग को यहीं पे एंड करता हूँ। बाय बाय दोस्तों।